तो फ्रेंस वेलकम तो जेसी अकाडमी और आज मेरे साथ है गोरव जी और आज जो हमारा एक कैजुवल चाट कम डिसकुशन होगा और गोरव जी आपने सर अभी रीशेंट्ली अपना इस्वी एक प्यों का इंट्रिव्यू दिया है तो कब था आपका इंट्रिव्यू से मेर और नहीं है मेरा इंट्रिव्यू दो आज जो हम बिसकस करेंगे हम बिसकस करेंगे सर का SBI PO का इंट्रिव्यू एक्स्पीजियन्स वेलकम पिजिस्या काडमी से थैंक यू सर अजर गौरव सर आपका ये कुन सा अट्टेंट था या पहला इंट्रिव्यू था इस्गाइक् इसमें आपका केवलों केवल प्रीव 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 नहीं हुआ तो सबसे 2017 से 2019 सक यहां तक तो बहुत लंबा सफन आपका होगा सर जर्नी बैंकिंग के ऐसे ही है जैसा कि आप सभी को बता है कि जो बैंकिंग का कॉंपटिशन वो भी डेवाइड अपको तरदा है अगर आप सोस्ते हैं एक बार मैंने लिया दो बार दिया और मैं उसको रूल बैक करूँ तो यह पॉसिबल नहीं कि आप बैंकर बने जाता है किसी का दूसरा किसी का फाच्मा इस डिपेंड करता है कि आप ता परफेक्शन का वाजाता तरदेशन तो इसको लागे नहीं के लिए तो रेगुलिटी में आपको लगे रहना है और बिलकुल पूरे डिक्रूमेशन देसा है अगर अपने हार नहीं मानी और आप जाता है और देन रहीं है कि यह के लिए रहता संदेशन का एक गारफ़तम करके लिएक नहीं करेंड अरूडकाक करते हैं सबस्थे पहले हैं कि आप मुझे बताए कि जब आप पिण madam प्रुन को जब तानी कि आपका वन्हां पर कॉलिफाइब ग्रम इन सबस्थे लग्स्णों में सर है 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 अजरत है जो है है तो है एक एक करके जोस्तों पूछते हैं सब पहले हमको बताएं कि वहां का माहौल कैसा थे वागवे बहुत पर बादे पर लुग से बादे हैं जो भी होता है bank में आता procedure, भी एसले पहन रहनी करा देता है तो वहां जाके फिजिकल document verification नहीं हो। वहां पे आपको करवाना हैं पर रिषेक होगी original document के साथ अच्छा. आपको application form लेके जाना है आपना application form का फ्रिंट चालू होगे तो जो हम आप्लिकेशन बलगा कर रहे हैं या अपलाई कर रहे हैं वहीं पर आप मुशी समय लेकर रखें तो इंटर्वी वही इस ताम में आसरी वहां पर काम आएको और दूसरी जी यह रहती है जो भी उनके रहते हैं आपके जोई आपके अपके अप्रेटी पाहिए साथ कुछ पहले तो पस बिसकल कि लिए आपके दकुमेंट वेरिफिकेशन गाई गाम है जो फोर सो दिए उसके बाद आपका वेरिफिकेशन और फिर आपकी जीडी वह गाई फोगा तो जीडी और जीवी , फोड़ा बताएं कि इसए जीडी का मतलत कह नहें ग्रुप दिस्कुशन में लिए आपका जो आपकी पैनल में जितने भी आपके लोग रहेंगे साफ में, इंट्रिव्यर्स रहेंगे, उनको एक सर्टीन टॉपिक्स दिया जाएगा उस पर डिस्कुशन हुगा एक मॉर्मली कि आपकी थौट प्रोसस्स क्या उस टॉपिक के अपके बाल नहीं रहेंगे, आप कितने कांडिडेट्स होता हैं और आप 8 को लेते हैं सर उस में पैनल के रिगार्डी का यह मैंतर अगर यह ते इंट्रिव्यर्स प्रणकों चलेंगे 8 से 10 रहेंगे, और सर को डुरेशन भी फिक्स होता है क्यूप डिस्कुशन का और अपका 15-20 मेर तो एक GD चलता ही चलता है असब जनरली GD में आपको पहले से इतरब इंट्रेवी देने जाते हैं उसके पहले से टॉपिक प्रोपाइड होता है या वही देते हैं अजिसे आपको इसे आप गए आपका 8-10 लुगों का ग्रूप बन गया, Supervisor Zoom की जो पैनल रहेगा, वो देखेगा, उन्होंने आपको टॉपिक दे दिया, तो अब क्या फोल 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 चोड़ देते हैं, कोई भी कैसे भी पार्टिसिपेट करें, इस स्क्रमाटिक तरीके से पार्टिसिपेट के लिए आपक को कुछ मार्ट सबका एडवांटिस तो मिलता है, because you are initiated something, तो उसके लिए थोड़ा वर प्रफेंस मिलता है, बड़ ये मैटब नहीं है नहीं रहता कि आपना पहले ही बोलना च्राप किया, तो आपके मार्स जागा है, आप क्वालिटी वाइस बोलना है, because we have a limited time period, और generally सभी this trend को नहीं adopted होता है, so we think that, कि जो भी हम गोने, हम वो सही गोने है, उस topic को ही correlate करें, हमें topic से अलग नहीं जाना, so it's a major thing for the GDs parents, और GD के लिए मैंने जो vision be deserve, मैंने दा हिंदू लिए उसके लिए पड़ा, तो कभी को मेरा face नहीं बेरा, so मैं अब गया रहा सराम दिन से, so it's easy to do. तो आपका सब GD का topic गया था? मेरा GD के topic रखा गया था, वो रखा गया था, smart city इसकी क्या requirement नहीं है इंडिया में या नहीं, so इसके regarding उम्रूपरी खेली discussion रखा था, उस सबीन अपने thoughts था, जितने भी thoughts था, वो उसको रखा था, so जैसे कि हमारी जहांसी भी smart city, जहांसी भी smart city में आया, तो मैंने का, क्या importance होती, क्या revolutionary effect आने चाहिए, वो सारा रही अम्रूपरी में, smart city में आप सब जहांसी को belong करता हूँ, मैं जहांसी को belong करता हूँ, तो मैंने उसी के लिए सबीने बताया था, कि हाँ requirement है जहांसी तो basically, नुद्धा ये था, GD का topic ये था, कि our smart city is required or not, और आपको follow against, बात करना साइस, आपके क्या बंज़िए इसके, अचा सर तो जब GD के लिए फ्लोर open करा गया, क्या आपको GD शुरू कर जें, तो automatically लोगों उने पांटिसिपेट भी आ होगा, जो लोग नहीं बोल पाए, during the GD क्या उनको भी अलग से मौका मिलता है बात में participate कर लेंगा पांटिसिपेट करने, आपने होता है तो सही रहता है कि आपके time रहता है, अगर उस time पे thought process नहीं आते हो तो आपकी negativity ही चलिए आते है, करें थोड़ा राइड डाउनु तो अभर आपको बोलना चाहता है अपको नहीं है अपको अहीं पाइन तो प्रड़ से प्रड़ता है अपको अरग से आपको नहीं आप नहीं पर दे कुछ अधा है कि कौन नहां आएगा, यह सारा करवा दो है तो sequence pre-designed होता है यह होता है और मेरी जब आपके generally decide, decide आपके co-members है वो भी करते है कि क्योंकि आपका collision नहीं होना चाहिए तो क्या panel members पहले से बता देते हैं कि पहले आप बोलें और आप बोलें पहले से बता है कि कौन किस आपके बोलना चाहिए मतलब पैनल मेंबर्स decide नहीं करते हैं वो अभी कोई करना है कुछ पहले पहलता है कि हम लोग पर इस पे बोलना है तो फॉक्त उसके बोलना है इतना time देते हैं वेले पहलते हैं एक बोलना निवारे रहे या इस वालें पर इस पाइनल मेंबर्स ने भी नहीं बोला कि आप पर इंटर्व भी पाइनल मेंबर्स यह नहीं बोलते हैं कि आपको इंग्लिश में पार्टिसिपेट करना है ऐसा करना है दोस्तों यहां पर अच्छी आप लोगों के लिए इंपूट है अगर आपका GDPI होता है अगर आप North India को belong करते हैं तो आप रहें कि अगर आप Hindi और English दोनों में communicate करना चाहें तो बिल्कुल पॉसिबल है और जैसर के सर ने आमको feedback दिया आपका GDO होगा तो वहां पर भी आप जो है इसको यूज़ करें तो सर एक वार आपका GDO होगया उसके बाद GD आपने इसको बहते है इसमें का रहा है आपको बताना रहा है आप क्या जाम को उसके बढ़ा है कि जैसे हम लोगी एक्साइज करते हैं वे we just done all the things about that तो सर यह पर प्रसमें ुफ पैसिक डिफरेंस एक वाह पी आप डेटें लहां पर आप डेते हैं से बस्केशन में पेशों में यह रहता कि आप एक ठोकर प्रसमें अपने फॉर्ट प्रसमें वारें हैं अपने साइज से वह सारी प्रसमें आपका GE का क्या टॉपिक आशर इंवामेंटर लेग रिशूज़ इसे को के बीडैली में काफी देखे को मिलेगा आपको एर्फुशन का तो उसके रिगार्डिंग उनों ने कहा था है जो टॉपिक अमेना कि इंपेंट पड़ेगा देरी के तो वल्यूशन पे और उसके रिगार्डिंग आफ जो आपके नैशनल डर्मलत होती हैं, ग्यूशन काफी देरी को काफी देती हैं कि एक्पिशन काफी है जिए में कि आपको कुछ points पे सहमती बनानी कि आपको देना था कि उसके process क्या हो सकते हैं तो सब सारे group को जुनाने मसली कुछ points बनाना था कि क्या हम लुप पढ़ सकते हैं तो nutshell में आगर बोलें तो group discussion में the focus is a discussion on a certain topic यूँ में talking for and against और आपके communication skills को जादा evaluate करा जाएगा और GE में आपके knowledge और leadership skills को भी judge करेंगे तो कि महां पे आपको सारे group पुरा collectively consensus लेकर आना होता है और किसी भी topic पे decide करना होता है कि हमें क्या करना है इस चीज़ में तो आपका डेली के rising peer coalition को लेकर आया तो सारी कितना टाइम को आपके होता है ये विसिपली सरिस्में टाइम पुरा जादा ले जाता है ये बहुता है कि डेपेंड करता है candidates को कि उसकी thought process करा है बट minimal ले आप बात करें तो ये 25 से जादा मेंट हो सकता है तो कुछ specific time आपको मिलता है कि इतने time आपको टाइम को करना चादा है में आ गाता है उजा में अटकी यह संहें इस प्रवाण धरीचिटाल सब्सक्राने रावधाये पता हैं अचा सर एक छोटा सा इन कुट वर बटाया एं पता हैं दूरिं दूरिंग जी इटरीं इव एंपना गराओं में थी आपका है आप सही बूने गलत बूने, इस यूर जो जो भी आपने देलेवर किया है तो बसको बेसिकली साइलेटली आपका जीडी करवाता है, क्या वही पैनल आपका जीडी भी गरवाता है सही है, से मैंडेटली है, है क्या ठीकम मैंडेटली हो чем साइलेृर अगण है झादा, सब्सक्सकर स्व करवाता है कि यूप जो भी पियूर होते है कि अक्रिकर सी गरवाता है कउख स्वात Southwest Dash 스, यूंग है और हर बार पानलिस्ट भी अलग हो सकते हैं सबका रोली अलग तो अब आप में GD करा, GE हुआ उसके बाद आप पहुंचने इंट्रिवीरू में फिर इंट्रिवीरू के लिए टाइम लगा इंट्रिवीरू मैं बता हूँ ना कोetB με GD होगा जी, डी दीाो आपका सा इंट्रिवीरू कितना देर तक चला में जबता तक करेए 15-18 मिन के रीच में वह दुपता works इस Award mixer आपका सा इंत्रिवीरू कितना देर तक चला तक पकाफीज़ा बाकि कईचने ज़ग हैं अब इतना उतन है की कुल dus आप आते हैं काम की बाएट पर जब inٹर्वियू में आतर करे है एन्यून गे गिजिसर कारी आता है एół पैअज been अब बदा के बारे मैं बता है सोफा लगा था है सारा कुछ था एक या ऐख地 पारे होई है तो इसमें जो पैनलिस थे इकनम वैर इंटरेस्ट है और अगर थे सारा मैंने फस्स ली जब इंटर्पिया हुश फस्स ली रेंट किया सभी को मैं इसके बाद जो बेसिक एडिगेट्स होते देवें गिवें गिवें परमीशन फोर वा से थे आपको बोला अगा जाने यस मैंने बेड़ा तर सर्थ एक छोटा समय इंटरप्ट तर राओं और वहां का महाल कैसा था मतलर तैंस था कि इंटर्विक परीबर्स थे वह खुश थे यह उनको देख्या आपको डर लगा आपको अधाल कैसा था या मतलर आपको एसा था कुछ नहीं था कि आपको तो मतलब इस बार आप एक शीट अपी पकी बेर गई आए जाएंगे वह सब्सक्राइब यह हैं वैसे भी सभी का ड्रीम जोग रहता है इसलिए तो ठीक है सब आप गए आप उन्होंने बैटने को बोला सबसे पहला कुर्शन से अन्हों है आप नहीं मेरा नाम यह कूछा लिए पर उसकी बाद हुए जो जो जीरी ओ जीरी ऑ जीए में हमारे topics discuss किये गए थे उन्हें की पूछा था उनके regarding उन्होंने पूछा था कि क्या आपके topic थे तो मैंने उसको explain कर दिया जो नहीं था जैसे आपना इंट्रिवी होता तो यह नहीं सरी नहीं होता है एक जो भी सर रहते हैं एक question पूशते हैं तो certainly दूसरे भी पूश सकते हैं जैसे ही एक इसर जो हमारे panelist रहते हैं उनको अपना answer रहते हैं तो दूसरे जो हमारे panelist interviewer रहते हैं तो अपना question raise कर सकते हैं so it's your responsibility रहते हैं कि आप कितना time left answer रहते हैं अगर आपको कुश question नहीं रहते हैं तो simply say burdens of services so it's not a big deal मतलब अब आपको answer आता हो तो अची बात है नहीं आता हो तो आप चीज दे सकते हैं but तुका ना मारे हैं आप मतलब परी because they are very well known person each and every person obviously को की interviewers are very well rated तो आपसे आपके बारे में पूछा पूछे बारे जीडी सौजी के बारे में पूछा basic introduction tell me something about sir इसी basic questions था थोड़ा city के बारे में पूछा उसके बारे में पूछा के बारे में पूछा के जैसे के मेरा background engineering करता है तो और ने कहा कि आप जैसे के common question होता है bankers के लिए कि आप technical line चोड़ गे अपने engineering line चोड़ गे पैंगे क्यों आप अचा आपका मेरे काल से computer science faculty है computer science है तो they asking me questions about the importance कि क्या है banking तो मैंने उनकों बताया कि आजकर हम लोग move forward करने हैं towards जा रहे है digital banking के लिए तो digital banking के ऐसा perspective है जो banking में आई आए आए और वहाँ पे technical support की requirement पूछा है अगर जो बंदा हमारा specialist officer जैसे bank में हम चोड़के agencies आपी है IT officers आपी हैं तो हम लोग assign करते हैं जैसे कि कंप्यूटर से related or networking related issues तो अगर बंदा आपका technical रहेगा troubleshoot कर सकता तो basically जो bank का, services भी fast हो जागी suppose that किसी network error के वजे से नहीं हागा तो वो बंदा manage कर सकता तो मैंने ये positive sign बताये है तो मैंने बताया करने का sir, पहले हम लोग use करते banking को इक normal mode अज हमें online transactions के लिए reports देने पर दें हमारे पास customers आते हैं तो कोई digital transaction मानता है कोई OTT के रिगार्डी कोई रिगार्डी कोई रिगार्डी कोई तो हमें इसके लिए भी in-case skills की requirement होगी तो वो हम लोग deliver कर सकते as a engineer तो मेरे site से I think they are site और क्या पूचास उसके बहुत सर्व मेरे question उनों है जनर्री के रिगार्डी के रिगार्डी के लिए अभी जो एक हमारा environmental issue नहीं ने जोगा लगी है तो हर साल लगते लिए पर जादा ज़्यादा जादा को मैंने बताए कि नहां पे जो ब्राजीर की उन्होंने कैफ्टर भी कुछी तो उसे रिया था उसके रिगारे मुने खाँ ब्राजीर में काफी जागा है इंट्रस्टेट इवेंट होते हैं तो मैंने खाँ फूल-पॉल वहां पे काफी पॉपलर है तो मेरा अर्लियर की ताइम पे किल देते रुनार्डो तो मैंने बता लिया उसके बाद उन्होंने भूबन किया था उस टॉपिक से और उन्होंने जो हमारा मॉनिट्री सिस्टम का रेडिवितर है उसके रिगारे उन्होंने पूशा कि आप ल्यूस पर पढ़ते हैं तो अभ को अधिया तो मैंने उन्हों को अन्सर दिया कि जो 1.6,00 का रुप करोण की इस आर्ले ही दे रहा है वो सर्दसफंट है सब्सफ़स करना थे कि आद्धी आदुए मोशी पर दोड़ाओंस पर दूरूराउंस है। लिए उसी को दूर करने के लिए और इंप्रमेंट को प्रावने के लिए तैक्सिस में भी काफी रिलेइप दिया हैं। कि जो दिया गया है corporate tax में उससे क्या implementation होगे एक्नोमिक्स के रिगाड़ी में पूछ सकते जो भी सता होगे तो newspaper is the best मतलब current financial scenario क्या हो रहा है industry में क्या हो रहा है कोई environmental issues है कि हमारे बाले trans issues है तो 370 के रिगाड़ी में पूछे गए तो मतलब शुलुवाद सराप के introduction चिर्वी आपके surroundings कहा है 370 के बारे मेरे से पहरे जो एपने वेखी थी उससे 370 के रिगाड़ी चाचाचाचाच़ so it seems to be a current topic to anyone मतलब हम basically their motive is to check the general awareness of the country rate how well he or she is aware of the surroundings and the happenings around there exactly sir यह पूछा तो उसके बाद मेरा मेरा सब्गम के सब्केद में जर स्वाइबें, इस भप्ताहत और समुधा सब्धानost एल प्रड़ी बिद्धियर की अधरे नुम्हीन भी को कि उन्पना थीं और यह kenn편े भी सब्धाहट्वी टनको वीया है लाय। पुछते हैं candidate से तो the purpose is they need to understand कि आपका area of interest क्या है और उसी पर बेश मेरे क्याल से विज़ती ही मेरे पुराने students में सबके feedback है कि सब जो हमने उनको बताया कि हमको इन अरिया में interest है तो वहीं से they start asking तो आपने बोलाओगा आपका area of interest banking ने तो इसी दर banking गया है तो इसी दर banking गया है मैंना अपना career को two words shift कर लिया banking की तो आप से banking से related का को बज़ती है तो पहले तो आज़े पूंश भी आता है तो आज़े internet functions करता है यह देक्स है तो आज़े जोन मा रहा है, head of authority है, monetary system करता है सारा currency system, issue करता है currency, forex तो मैंने का currency को issue करना हो, burn करना तो burn करने को जैसे ही का तो the panelist asking me a question about the demortization तो बतो question से question या जो भी आप बोलेंगे आप नहीं पे उनको keywords मिल जागे या तो यहां पे दोस्तों आपके लिए बहुत important tip है whatever answers you give to the panel members be very careful के आप उनको कोई भी ऐसा चीज या ऐसा clue ना दे इसके बारे में आप आगे discussion ना करें तो अपने discussion को उसी direction में ले जाएं जहां पे आप comfortable रहेंगे बारे और वहां पे आपको बैल नोगेज़ जो मतला आप तो आप वोगल सब्सक्राइब करें तो मैंने बता रिया था है कि हमारा 8 November 2016 को किया गया था October 2020 आप भी famous हुआ था है तो इसके regarding demotization किया गया तो मैंने पूछा हुआ यह क्या पहरी बात रहता है तो I just simply given the answer because I know about it कि हमारा जो demotization था थार्टाइम सब्सक्राइब करें तो यह रहनों में कहा कि कि कितने maximum notes रहते हैं हमारे जो demotization किया था तो हमारी जो currency उसके according हो 10,000 rupees maximum note तो वैसे ही जो बन किया गया था earlier time off तो उन्होंने कहा क्या इससे help मिलती है क्या demotization currency में काफी लोग परेशान होगे थे नही currency शोड़ेज होगे तो मैंने कहा it's a part of उसमें कहीं कहीं कुछ सोच के लिए जैसे कि हमारे आपे fake currency को रुखना है तो उन्होंने कहा था जो जैसे की government की regarding अभी उन्होंने का budget भी उन्होंने का budget भी तो अभी फब्रिश्ट किस्ने के तो उससा general question तो पांचुलाई को में बुला सी दर्वन जो हमारी business चले उन्होंने budget उन्होंने कहा था what is the basic difference between union budget or interim budget because this financial year अभी उन्होंने तो वही उन्होंने मतलब जो बात पहरे हुई थी वो अभी पूछने तो आपको aware रहना का रही चीज़ मतलब जो सरकार अपना financial year surd नहीं करेगी तो interim budget आ सकता तो जब अगर दुबारा से case of election उन्होंने और दुबारा से जब अपना direct हो गया तो अपना पांचुलाई budget हमारे आपको किस टाइप आपको efficient budget मतलब हमारा income से साथ हम expenditure करेगी यहां पर मैं आपको input is opinion x bank budget basically दो तरीके के हो सकते हैं surplus deficit or balanced budget भी हो सकता है generally growing economies countries deficit budget जहां पर उनका provisions and expenditures are slightly more than what they will be earning in the entire year long आपकि उसी बज़े से जब growth का अपना pattern को पकड़ सकते हैं fiscal deficit तो कम करने की बात भी होगी उस बाल पी कोशन आया था fiscal deficit उनने पूछा था तो इसको कम क्यों किया जाता on a rate नहीं पूछे था because this kind of thing asking in the examination of means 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 में पूछ लेता है they just they basically know that क्यों किया रहता intention क्या रहता so fiscal deficit इतना obviously जितना पे depth कम रोग अपनी हमारी growth जाता है financially strongly capable होगी और हमारी economic boost up करेगी so this thing can be asked in our interview so we know every aspect of and sir how much all questions questions are so I just giving answer and answer and answer can be given because you have general awareness and answer can be given yes so I just give answer and answer can be given and answer can be given one question came and my sir asked me and I don't know about the exact questions but that question I simply just just 4-5 seconds and comfortably I said I don't know about the questions so all which questions questions to me questions to me so I explained all the things because the question you asked the question you asked the question you asked so after your interview last week last week last week last week last week the question banking was the third implementation and respect so I know about the date so it was 31st March 2020 extended two times extended one or two times extended 30th one April the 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 कि अपनाई की मुस परेंग युजा नेक्ट रिखा तो शेयर बंगो पर पास तो उसकी रिगार्ड इसारा स्विसे रिखाता एक्स्पेइन कीजिए कि आप कि इस चानते हैं स्विसेस तो उस प्लैफ्टों को चाहां पर आप जॉब करने चाहें तो मैं ने उसकी services बता दे कि योनों वगेरा एप के रिगादिन दाथ विए तो भूं पता दे को इसे situation-based question में पूछे हैं कि अगर ऐसा हो जाए तो आप situation-based में मुझसे पूछा रता है आप provisualry officer है और आप loan assign करना चाते हैं किसी बंदे को personal loan है तो आप उसको कैसे assign करेंग अगर वो हमारा सारा satisfied करते है तो अगर सर क्या पूछा गया था आप जो पूछा गया था सर ऐसी कि जो हमारे currency के रिडारी में बहुत से issues पूछे हो तो यह question चलते रहे थे हमारे पुछ question, जितने most of the probably जो रहे है नेरे एक या दो तीं question ही मैंने उनको सख्वरी का तो आपकी questions आपकी questions I just perfectly answer किया और they are very satisfied तो से जो खतम हुआ तो फिल कैसा ना? So जो मैं जहां मेरा खतम हो तो I just manage the chair a proper manner and I simply say thank you and have a good day time wish for I just left that So yes sir thank you very much for sharing your interview experience and I hope my students को भी काफी helpful लगेगा ये input and we wish you all the very best for the examination and results for upcoming results के लिए आपको हमारी board workshop काम है Yes sir, for the ability अगर मेरा भूता है So मिठाईले काईगा? मिठाईले काईगा, मिठाईले काईगा, और outfits के साब हो बिल्कुल से, जितना आप help कर सके students के लिए हमारे लिए उतना बड़ी है ठीक दोस्तों फिर मिलेंगे अगली बार और अगली बार इसी तरीके के और भी interactive videos हम लेके आएंगे जिससे कि आपको inputs भी मिलें Apart from the normal maths, English reasoning जो हम पुड़ाते हैं बड़ अमको लगता है कि इस तरीके के interactions से भी काफी सारे inputs मिलते हैं और बहुत ज़रूरी हैं चलो फिर मिलते हैं आपको अगले session में तब तक के लिए Bye Bye And don't forget to subscribe our channel और आप हमारा application GCA Academy भी download कर सकते हैं Google Play Store से और follow करें और आप हमारा सकते हैं Bye Bye